तो दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा बरसात के मौसम में दूध कैसे बढ़ाएं, क्योंकि दोस्तों जो बरसात होती है उसमें मौसम ठंडा हो जाता है और पशुओं को खाने के लिए हरा चारा भी अवेलेबल हो जाता है। तो इससे चाहिए तो दूध बढ़ना, लेकिन कुछ बातें ऐसी होती है जैसे कि बरसात आते समय तो ठंड हो जाती है, लेकिन बरसात आने से पहले इतनी ज़्यादा गर्मी हो जाती है, इतनी ज़्यादा उमस हो जाती है कि पशु स्ट्रेस में चला जाता है। इसके अलावा बहुत सारे कीटाणु जर्म्स हो जाते हैं और बहुत सारे बैक्टीरिया बरसात के मौसम में पनपने लगते हैं, जिनके कारण पशुओं में दूध की कमी हो जाती है और पशुओं के चारे में फंगस वगैरह लग जाती है। जो आपने देखा होगा बरसात के मौसम में चारे में चारा अगर बासी हो जाए तो उसमें सफ़ेद सफ़ेद सी कुछ काई सी लग जाती है, तो वो चारा अगर पशु खा लेता है तो तरह तरह की बीमारियां फैल जाती हैं। तो दोस्तों, ऐसे मौसम में कैसे फिर आप अपने पशुओं का दूध बढ़ा सकते हैं, वो कंप्लीट जानकारी आपको इस वीडियो में दूंगा। घरेलू चीज़ें हैं जिनका उपयोग करके आप आसानी से बरसात के मौसम में अपने पशुओं का दूध बढ़ा सकते हैं। तो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं शीशपाल मलिक और आप देख रहे हैं आप सबका पसंदीदा YouTube channel today farming zone. तो स्वागत है दोस्तों आप सभी का। और दोस्तों, डेयरी फार्मिंग व पशुपालन की रोजाना की ताज़ा जानकारी भरी वीडियो देखते रहने के लिए जिन मेरे भाइयों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बाजू में जो घंटी का बटन है उसको भी दबाकर ऑल पर सेट कर लें।
ਨਮਸਕਾਰ, ਰਾਮ ਰਾਮ ਸਾਰੇ ਭਰਾਵਾਂ ਨੂੰ, ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ। ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ, ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਆਪਣੇ ਭਾਈ ਦਾ ਚੈਨਲ ਕੋ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰੀਏ ਤੇ ਇਹਨੂੰ ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਆਪਾਂ ਹੌਸਲਾ ਵਧਾਈ ਕਰੀਏ। ਸਰਸਵਤੀ ਡੇਅਰੀ ਫਾਰਮ ਤੋਂ ਪਵਿੱਤਰ ਤੇ ਲੰਬੜਦਾਰ ਅਸੀਂ ਬਾਤ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਸਾਰੇ ਭਰਾਵਾਂ ਨੂੰ।
और दोस्तों, अगर आप फेसबुक पर हमारी ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे फेसबुक को फॉलो कर लीजिए, साथ ही हमारे Facebook page today farming zone को भी फॉलो कर लीजिए। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों, बरसात के मौसम में आपने दूध बढ़ाना है, किन गाय भैंसों का बढ़ाना है जो ताज़ा ब्याई है और वो शुरू से ही कम दूध दे रही है, यानी कि पहले ब्यात में उसने ज़्यादा दूध दिया है, पहले ब्यात में उसने कम से कम 12-14 लीटर दूध दिया है और अब की बार ब्याने के बाद ही वो 8-10 लीटर ही दूध दे रही है, बढ़ नहीं पा रही है। तो उन गाय भैंसों का भी जो मैं आज जो कुछ चीज़ें बताऊंगा वो खिलाकर उनका दूध आप आसानी से बढ़ा सकते हैं। इसके अलावा कुछ गाय भैंसें ऐसी होती है जो एक महीने बाद या ब्याने के 2 महीने बाद दूध कम कर जाती है, तो उनका दूध भी आप बढ़ा सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों, कुछ पहलवन गाय भैंसें होती है जो पहली बार जिन्होंने बच्चा दिया है और उनकी जो अडर है, levti है, उसके हिसाब से बहुत ज़्यादा दूध देने वाली लग रही है, लेकिन उसके मुकाबले वो बहुत कम दूध दे रही है। तो इस तरह की गाय भैंसों का भी दूध आप आसानी से ये जो नुस्खा बताऊंगा वो देकर बढ़ा सकते हैं। तो दोस्तों ये नुस्खा मैं आपको बताऊं, लेकिन उससे पहले दो बातों का आपने ध्यान रखना है। पहला वो कि पशु की समय समय पर डीवार्मिंग आपने करनी है, उसके पेट में जो कीड़े हो जाते हैं उनकी सफाई आपने करते रहनी है। पहली डिवार्मिंग आपने पशु के ब्याने के 20-21 दिन बाद उसको पेट के कीड़ों की दवाई देनी है, सुबह खाली पेट देनी है। कुछ आप दवाइयाँ सामने स्क्रीन पर देख सकते हैं, इनमें से कोई एक आपने देनी है सुबह खाली पेट। और इसके बाद दोस्तों हर तीसरे महीने आपने अपने पशुओं को पेट के कीड़ों की दवाई देते रहना है, क्योंकि बहुत सारे पशुओं का जो दूध कम होने का कारण होता है वो पेट में कीड़े ही होता है, तो उनकी सफाई ज़रूरी है। उसके बाद दोस्तों आपने अपने पशु को बैलेंस डाइट ज़रूर देते रहनी है, जो संतुलित आहार है वो ज़रूर देते रहना है, क्योंकि दोस्तों ऐसा नहीं है कि जो मैं नुस्खा बता दूं आप मात्र वो खिलाकर ही ये चाहे कि भाई आपके पशुओं का दूध बढ़ जाएगा, मलिक साहब ने बताया है तो ज़रूर बढ़ेगा, ऐसा नहीं है। उसको बैलेंस डाइट, उसको चारा दाना प्रॉपर ज़रूर देना है। बैलेंस डाइट का मतलब जिसमें अनाज भी हो, दालें भी हो, खली भी हो, इस तरह का सभी मिलाकर आपने ज़रूर देना है। तो दोस्तों अब बात आती है वो नुस्खा, वो कौन सी चीज़ें हैं, तीन चीज़ें हैं इनमें दोस्तों। पहला, आपने 250 ग्राम सूखा आंवला लेकर आना है, पंसारी के पास ये आपको मिल जाएगा। वहीं से आपने आधा किलो पीले रंग की सतावर लेकर आनी है। सतावर दो रंग की होती है, एक पीले रंग की, एक सफ़ेद रंग की। तो जो सफ़ेद रंग की है वो हमारे किसी काम की नहीं होती है। तो जो पीले रंग की सतावर है जिसकी तस्वीर आप सामने देख सकते हैं वो आपने लेके आनी है। और साथ ही दोस्तों आपने आधा किलो ही सौंफ लेकर आनी है। सौंफ उसकी तस्वीर आप सामने देख सकते हैं कैसी होती है। तो दोस्तों तीन चीज़ें हो गई। अब तीनों को आपने देना कैसे है, आप तीनों को कूट पीस कर अलग अलग से कूटना पीटना है, अलग अलग से पीसना है। तो इनको कूट पीस कर आप बारीक पाउडर बना लीजिए और एक सूखे बर्तन में डालकर रख लीजिए। तो दोस्तों अब आपने देना कैसे है, आपने रोज़ का 25 ग्राम सूखा आंवला देना है, लगातार 10 दिन तक देना है। जो भी दाना चारा आप अपने पशु को खिला रहे हैं, जो फीड बंटा खिला रहे हैं उसमें मिलाकर देना है। 50 ग्राम रोज़ की आपने सौंफ देनी है।
50 ग्राम रोज़ का आपने जो सतावर का पाउडर बनाया है कूट पीस कर वो देना है। और तीनों ही चीज़ें आपने जो दाना मिश्रण आप अपने पशु को खिला रहे हैं उसमें मिलाकर खिलानी है। तीनों ही चीज़ें लगातार 10 दिन तक आपने खिलानी है। इसके साथ ही दोस्तों आपने रोज़ का 250 ग्राम गुड़ अपने पशु को ज़रूर देना है। साथ ही 25 ग्राम दो ढाई चम्मच आपने अपने पशु को नमक ज़रूर देना। सादा नमक, टाटा नमक जो होता है, आयोडीन युक्त नमक, टाटा नमक आपने 25 ग्राम रोज़ का अपने पशु को ज़रूर देना। फिर देखना आपका पशु पूरे ब्यात पूरा दूध देगा, चाहे बरसात का मौसम हो, चाहे गर्मी का हो, चाहे ठंड का हो। ये जो नुस्खा है हर मौसम में काम करेगा, हर मौसम में आपके पशु का दूध बरकरार रखेगा। और दोस्तों और भी ज़्यादा दूध लेना चाहते हैं, और भी ज़्यादा दूध की मात्रा बढ़ाना चाहते हैं तो किसी भी अच्छी कंपनी का मिनरल मिक्सचर आप अपने पशु को ज़रूर खिलाते रहे। तो दोस्तों इस तरीके से आप अपने पशु का बरसात में दूध बढ़ा सकते हैं। तो आगे आप पशुओं की कौन सी समस्या पर, कौन सी बीमारी पर वीडियो चाहते हैं उसके बारे में ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करें। जिस भी पशुओं की समस्या पर या बीमारी पर ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट आएंगे उसी पर अगली वीडियो बना दूंगा, उसकी पूरी जानकारी दूंगा, उसका पूरा हंड्रेड परसेंट इलाज बताऊंगा। तो जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब करते जाइए, बाजू में जो घंटी का बटन है उसको भी दबाकर ऑल पर सेट करते जाइए। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही, जल्दी मिलते हैं एक और नई वीडियो में एक और नई जानकारी के साथ। तब तक नमस्कार।